आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे जिस कमेंट्स में आप पूछ रहे थे कि आप एक बजट प्राइस में Graphics Card लेना चाह रहे हैं तो आपके लिए Best Graphics Card कौन सा होगा जिसमें आप Gaming, video editing या ग्राफिक्स डिजाइनिंग जैसे काम कर सके। नमस्कार, मैं रवि, स्वागत है आपका हमारे चैनल NCL Computer में। आज मैं आपको 6000 से लेकर के 13000 के रेंज में सबसे Best Graphics Card बताने वाला हूँ। बने रहे वीडियो में लास्ट तक। स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। पहला जो Graphics Card है वो सबसे अफोर्डेबल Graphics Card है जो कि Nvidia की तरफ से आने वाला है। अगर आपका बजट सबसे कम है और अगर आप ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड काम करना चाह रहे हैं, फोटोशॉप हो गया, कोरल ड्रॉ हो गया या अडोब इलास्ट्रेटर जैसे काम करना चाह रहे हैं, बजट आपका काफी कम है, तो आप गैलेक्स का G T seven thirty graphics card ले सकते हैं जो कि फोर जीबी वी रैम के साथ आता है, D D R three variant के साथ। ये Graphics card Nvidia चिपसेट के साथ देखने को मिल जाता है। अगर आप अडोब फोटोशॉप में काम करना चाहते हैं, कोरल ड्रॉ वगैरह यूज करना चाह रहे हैं, यानी ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड सारा काम करना है और आपका बजट काफी कम है, तो ये Graphics Card आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। इस Graphics Card का प्राइस छह हजार दो सौ रुपए के आसपास आने वाला है। इस Graphics Card में आपको तीन डिस्प्ले आउटपुट देखने को मिल जाता है। पहला एच डी एम आई, दूसरा वी जी ए और तीसरा डी वी आई पोर्ट देखने को मिल जाता है। यानी कि इस Graphics Card में आप मैक्सिमम तीन डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हैं। इस Graphics Card की वारंटी आपको तीन साल की देखने को मिल जाती है। अगर आप बजट प्राइस में Graphics Card लेना चाह रहे हैं तो ये Graphics Card आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। बिगिनर लेवल का अगर आप Gaming करना चाह रहे हैं या बिगिनर लेवल का एडिटिंग करना चाह रहे हैं तो भी ये Graphics Card आपको बेसिक video editing, Gaming आराम से करा देगा। इस Graphics Card का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। बाकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन इस Graphics Card के बारे में आप जानना चाहते हैं तो इस लिंक में क्लिक करके डायरेक्टली वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला Graphics Card है वो सफायर की तरफ से आने वाला है, four GB D D R five V RAM के साथ देखने को मिलता है। इस Graphics Card का मॉडल है आर एक्स फाइव फिफ्टी। ये भी काफी पॉपुलर Graphics Card है जो बजट प्राइस रेंज में आपको बहुत ही बेहतरीन आउटपुट निकाल के देता है। अगर आप Gaming करना चाहते हैं, बेसिक लेवल का video editing भी करना चाह रहे हैं, ग्राफिक्स रिलेटेड काम है, तो ये Graphics Card आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। एएमडी चिपसेट के साथ देखने को मिलता है। इस Graphics Card में आपको तीन डिस्प्ले आउटपुट देखने को मिल जाता है, एक एच डी एम आई, दूसरा डीपी पोर्ट और तीसरा डीवीआई पोर्ट देखने को मिल जाता है। इस Graphics Card का प्राइस सात हजार आठ सौ रुपए के आसपास देखने को मिलता है। इस Graphics Card की वारंटी आपको दो साल की देखने को मिल जाती है। अगर आप बजट प्राइस रेंज में video editing करना चाह रहे हैं, Gaming करना चाह रहे हैं या ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड काम है और आपका बजट काफी कम है, सात से आठ हजार के रेंज का बजट है, तो ये Graphics Card आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। इस Graphics Card का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप इस Graphics Card को परचेस कर सकते हैं। बाकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद जो सबसे पॉपुलर Graphics Card है वो है R X five seventy, eight GB D D R five V RAM के साथ ये Graphics Card देखने को मिलता है जो कि एएमडी चिपसेट्स के साथ आता है। अगर आप video editing या Gaming करना चाह रहे हैं, साथ ही अगर आपका ट्रेडिंग का काम है, तो ये Graphics Card आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। ये सभी काम ये Graphics Card प्रॉपरली कराने वाला है। डुअल फैन के साथ ये Graphics Card देखने को मिल जाता है। इस Graphics Card की वारंटी आपको दो साल की देखने को मिलती है। इस Graphics Card में आपको फोर डिस्प्ले आउटपुट देखने को मिलता है, यानी इस Graphics Card की मदद से आप फोर मॉनिटर अपने पीसी में कनेक्ट कर सकते हैं। तीन डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलता है, एक एचडीएमआई पोर्ट देखने को मिल जाता है। इस Graphics Card का प्राइस आपको बारह हजार पांच सौ रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगा। इस Graphics Card का ही परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद जो अगला Graphics Card है वो इनो थ्री डी ब्रांड्स की तरफ से आने वाला है, जिसका मॉडल है जी टी एक्स सोलह पचास। ये four GB D D R six V RAM के साथ देखने को मिल जाता है, जो कि Nvidia चिपसेट के साथ देखने को मिलता है। इस Graphics Card की वारंटी आपको तीन साल की देखने को मिलती है। इस Graphics Card का डिस्प्ले आउटपुट तीन देखने को मिल जाता है। दो आपको डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलेंगे, एक एचडीएमआई पोर्ट देखने को मिलेंगे। इस Graphics Card का प्राइस तेरह हजार दो सौ रुपए के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। इस Graphics Card का भी परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अभी मैंने आपको चार Graphics Card के बारे में बताया जो सबसे ज्यादा बिकने वाले हैं, सबसे ज्यादा ट्रेंड में चलते हैं और सबसे बेहतर परफॉर्मेंस, सबसे बेहतर आउटपुट निकाल के देते हैं। इन चारों Graphics Card का सिलेक्शन कर सकते हैं आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। दो Graphics Card मैंने आपको बताया है जी टी सेवन थर्टी और सोलह पचास, ये दोनों Nvidia चिपसेट के साथ देखने को मिल जाते हैं। और दो Graphics Card मैंने आपको बताया है AMD चिपसेट के साथ, एक R X five fifty AMD chipset के साथ आता है और एक R X five seventy AMD chipset के साथ आता है। चारों Graphics Card काफी पॉपुलर है बजट के अकॉर्डिंग भी और परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग भी। आप अपना बजट और रिक्वायरमेंट डिसाइड कर लें, उसके बाद इन चारों Graphics Card में से आप अपने लिए एक बेहतर Graphics Card का सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आपके मन में अभी कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। उम्मीद करता हूं आज का इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक में देखना चाहते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ।